नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel RJ nursing academy पर। फ्रेंड्स, आज बात करने वाले इमेज बेस्ड क्वेश्चंस के बारे में, जो कि NORCET से रिलेटेड जितने भी nursingofficer के एग्जाम है उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। AIIMS NORCET nursingofficer के लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है, जिसमें लगभग 15 से 20 क्वेश्चन है जो एग्जैक्ट ऐसे कैसे आपके वहाँ पे एग्जामिनेशन में आपको मिलने वाले हैं। और ये रिपीटेड इमेज बेस्ड क्वेश्चन है जो हर बार एग्जाम में रिपीट होते हैं, तो उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। के बारे में 50 तक पहले बात कर चुके हैं। नेक्स्ट जो 51 से लेके जो 100 तक के जो क्वेश्चन है उनके बारे में इस वीडियो के अंदर बात करने वाले। कुछ क्वेश्चन ऐसे जिसमें अगर आपको डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। और ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 51 से। आइडेंटिफाई द इमेज, जो इमेज यहाँ पे दिया गया उसको आपको आइडेंटिफाई करना है और चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं, जिसमें फर्स्ट है LP needle, BMP needle, epidural needle और मैगिनी नीडल्स। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला 51 का option C epidural needle. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 52, जो कि यहाँ पे एक ट्रैक्शन टाइप का एक इमेज दिया गया है जिसमें आप देख सकते हो। तो इस प्रकार के जो इमेज है उसको ट्रैक्शन है उसको क्या बोला जाता है, Smith traction, Dunlop traction, Buck's traction और गेलो ट्रैक्शन। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला ऑप्शन बी डनलप ट्रैक्शन। 52 में right answer option B Dunlop traction. Next है क्वेश्चन 53, जिसमें एक इमेज यहाँ पे दिया गया, एक मॉनिटर टाइप का है और इसमें कुछ रीडिंग भी यहाँ पे नजर आ रही है। तो इसमें किस प्रकार का इंस्ट्रूमेंट है, ECG machines, cardiac monitor, defibrillator और इकोग्राफी। तो 53 का जो राइट आंसर है यहाँ पे आप देख सकते हो कार्डियक मॉनिटर, ओके, जिसके अंदर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पल्स रेट रहने वाला है, प्लस यहाँ पे SpO2 भी आपको देखने को मिलेगा, बीपी देखने को मिलेगा और रेस्पिरेटरी रेट यहाँ आपको देखने को मिलेगा। जो भी एग्जैक्ट इसमें यहाँ पे दिख रहा है वो एक ओरिजिनल यहाँ पे आपका कार्डियक मॉनिटर रखा हुआ है। नेक्स्ट 54 जो कि एक इंस्ट्रूमेंट है जो कि आइडेंटिफाई इमेज करना है, किस प्रकार का इमेज है, ECG machines, cardiac monitor, defibrillator और इकोग्राफी। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला ऑप्शन ए ईसीजी मशीन्स, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट है 55, जिसमें एक मशीन यहाँ पे दिया गया है, तो इसको आपको आइडेंटिफाई करना है किस प्रकार का मशीन ये रहने वाला है, जिसमें चार ऑप्शंस है, प्लाज्मा फेरेसिस, हीमोडायलिसिस, इंक्यूबेटर और रेडिएंट वार्मर। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है option A plasmapheresis, okay, plasmapheresis. Next बात करेंगे क्वेश्चन 56 के बारे में, जिसमें एक और इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे मशीन दिया गया है, चार ऑप्शन है, plasmapheresis, haemodialysis, photography, phototherapy machine और रेडिएंट वार्मर, ओके। तो चार ऑप्शन यहाँ पे आपका रहने वाला है, जिसमें राइट आंसर्स की अगर बात करें तो राइट आंसर यहाँ पे radiant warmer, okay, radiant warmer आप यहाँ पे देख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके रिगार्डिंग एग्जाम में एक से दो क्वेश्चंस एवरी टाइम यहाँ पे पूछा जाता है। नेक्स्ट 57 जिसमें एक और क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, एक और डायग्राम है या इसको मशीन है जिसमें चार ऑप्शन है, प्लाज्मा फेरेसिस, हीमोडायलिसिस है, फोटोथेरेपी मशीन और रेडिएंट वार्मर। तो 57 का जो राइट आंसर है option C phototherapy machine. Next है 58 जिसमें एक और इमेज यहाँ पे दिया गया है, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, plasmapheresis, haemodialysis, ventilator, radiant warmer. तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है ऑप्शन सी। 58 का राइट आंसर है ऑप्शन सी वेंटिलेटर। वेंटिलेटर है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इंट्यूबेटेड जो भी पेशेंट है उनको एक ऑक्सीजन प्रोवाइड करने के लिए, मशीन के द्वारा ऑक्सीजन प्रोवाइड करने के लिए जो वेंटिलेटर उसका यूज किया जाता है, जिसमें सभी यहाँ पे एक डिस्प्ले भी नजर आती है जिसमें सारा वाइटल्स प्लस क्या है उसको कंप्रेशन किस मोड पे दिया जा रहा है पूरा यहाँ पे इसमें शो होता रहता है। नेक्स्ट आइडेंटिफाई द इमेज, और इसके अंदर आपको बता दूं ये जो रहने वाला है वेंटिलेटर सर्किट इसको बोला जाता है, जो कि डायरेक्ट इसमें कंप्रेस करके डायरेक्ट पेशेंट साइड में यहाँ पे कनेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट है 59 जिसमें एक और मशीन यहाँ पे दिया गया है, चार ऑप्शन है plasma pheresis, haemodialysis, phototherapy machines और रेडिएंट वार्मर। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला ऑप्शन बी हीमोडायलिसिस, जो हीमोडायलिसिस मशीन इसको बोला जाता है हीमोडायलिसिस मशीन। 60 जिसमें एक और इमेज यहाँ पे दिया गया है, चार ऑप्शंस आपके पास में रहने वाला, आपको जो मशीन यहाँ पे दिया गया इसको पहचानना है क्योंकि एग्जाम में एग्जैक्ट ऐसे ही क्वेश्चंस वहाँ पे पूछा जाता है। या तो मशीन जो भी इंस्ट्रूमेंट दिया जाता है उसके बारे में पूछ लिया जाता है कि इसका क्या यूजेज है, या वहाँ पे पूछ लिया जाता है कि जो मशीन सामने या जो इंस्ट्रूमेंट दिया गया है इसका क्या नाम यहाँ पे रखा गया है। चार ऑप्शन है अल्ट्रासाउंड, इकोग्राफी, फोटोथेरेपी मशीन्स और रेडिएंट वार्मर। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला right answer ultrasound machine. Identify the image जिसमें यहाँ पे आपको दिया गया है चार ऑप्शन है Bain circuit, venti circuit, NIBP और एम्बू बैग। तो राइट आंसर है यहाँ पे बेन सर्किट इसका राइट आंसर है, जो कि पेशेंट को 100% ऑक्सीजन देने के लिए बेन सर्किट का यूज किया जाता है। जिस टाइम में या सक्शन करना या पेशेंट को शिफ्ट करना होता है विदाउट वेंटिलेटर के, तो इसका मोस्टली यहाँ पे यूज किया जाता है। नेक्स्ट 62 नंबर जो कि एक आइडेंटिफाई रखना है कि किस प्रकार का ट्यूब यहाँ पे दिया गया है, Bain circuit, venti circuits, NIBM और NIBP और एम्बू बैग। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला वेंटी सर्किट। वेंटिलेटर जो सर्किट है जो एक साइड से पेशेंट साइड कनेक्ट रहता है और एक साइड से यहाँ पे वेंटिलेटर के अंदर यहाँ पे कनेक्ट होता है, जिससे कि डायरेक्ट उसमें ऑक्सीजन है या जो भी है वो प्रोवाइड किया जा सके। और आइडेंटिफाई द इमेज, एक और इमेज यहाँ पे दिया गया किस प्रकार का इमेज है, HEPA filter, HME filter, NRB filter और PNRB filter.
तो इस प्रकार का जो फिल्टर है वो किस प्रकार का है, चार ऑप्शन है, राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला option B H M E filter. जो वेंटिलेटर सर्किट है इससे पहले जो यहाँ पे पेशेंट से कनेक्ट होता है, इससे पहले ये जो एच एम ई फिल्टर है इसमें कनेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 64 जिसमें एक और इमेज दिया गया है, चार ऑप्शन है जिसमें रेस्टेंट, रिस्ट बैंड, टोनिक्वेंट और नेक बेल्ट। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है टोनिक्वेंट्स। ओके, टोनिक्वेंट्स इसका यूज मोस्टली रहने वाला है ब्लड सैंपलिंग में या कुछ कैनुलेशंस के अंदर इसका मोस्टली यहाँ पे यूज किया जाता है। नेक्स्ट 65 नंबर जिसमें आइडेंटिफाई करना किस प्रकार का प्रोसीजर्स यहाँ पे रहने वाला है, सक्शन सेट, डायलिसिस, पैरासेंटेसिस और आईसीडी सेट। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है ऑप्शन डी आईसीडी सेट ये रहने वाला है, जिसमें अलग अलग टाइप के यहाँ पे बॉक्स रखे हुए हैं, तो इस प्रकार से इसका अलग अलग यूज यहाँ पे रखा हुआ है। नेक्स्ट है 66 नंबर जिसमें एक ट्यूब आपको यहाँ पे नजर आती है, डायरेक्ट एब्डोमिनल से कनेक्ट है और ये एक ट्यूब रहने वाली है जिसमें चार ऑप्शन है, पीईजी ट्यूब और इलियोस्टोमी, एसपीसी कैथेटर और चेस्ट ट्यूब। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है option A PEG tube. Okay, next 67 number जिसमें एक ट्यूब या कैथेटर टाइप में यहाँ पे दिया गया है जिसमें किस प्रकार का इमेज रहने वाला है, आइडेंटिफाई the image, जिसमें Ryle's tube, SB tube, Levens tube और मिनोस्टा ट्यूब। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है option D Minnesota tube. Okay, जिसमें अलग अलग टाइप के यहाँ पे बेलोन कैथेटर जो बेलोन फुलाने के लिए भी रखा हुआ है, तीन प्रकार के अलग पोर्ट इसमें दिए गए, मतलब टोटल मिला के चार पोर्ट यहाँ पे रखे हुए हैं, जिसमें से एक बेलोन के लिए और तीन अदर यूजेस के लिए यहाँ पे रखा हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 68 जिसमें एक ट्यूब यहाँ पे दी गई है, तो इसको आइडेंटिफाई करना किस प्रकार का ट्यूब या कितना फ्रेंच नेजल ट्यूब ये रहने वाला है। 12 French nasal NG tube, 14 French NG tube, 16 French NG tube, 18 French NG tube. तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है 68 के अंदर, तो ये राइट आंसर है 14 French nasogastric tube. Green colour का जो ट्यूब है उसको कितना बोला जाता है, 14 फ्रेंच नेजोगेस्ट्रिक ट्यूब। नेक्स्ट है क्वेश्चन 69 जिसमें एक और ट्यूब यहाँ पे दिया गया है, चार ऑप्शन है, PMO line, nasal cannula, Yankauer cannula और बाइफर्केशन ट्यूब है। तो जो यहाँ पे पोर्ट आपको दिखाई दे रहा है ये ऑक्सीजन के लिए नेजल कैनुला के तौर पे इसको रखा हुआ है, नेजल कैनुला इसको बोला जाता है। 69 नंबर, तो right answer nasal cannula. Next 70 number जिसमें एक बैग यहाँ पे दिया हुआ है, चार ऑप्शन है, ice pack, bed cradle, hot water bag और स्पंज पिलो। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला option C hot water bag इसको बोला जाता है।
नेक्स्ट है 71 जिसमें एक इंजेक्शन यहाँ पे दिया जा रहा है, तो ये एक मिल्क टाइप का एक इंजेक्शन है, तो किस प्रकार का इंजेक्शन रहने वाला है? Midazolam injection, propofol injection, vecuronium injection और लिग्नोकेन इंजेक्शन। तो जो व्हाइट और मिल्क कलर का जो इंजेक्शन रहता है, कोई सा भी एक ऐसा इंजेक्शन जो कि मिल्क कलर का होता है वो किस प्रकार का इंजेक्शन रहता है, वो राइट आंसर इसका propofol injection. Okay, propofol injection. Next है 72 नंबर जिसमें एक और इमेज यहाँ पे दिया हुआ है और इसमें अलग अलग ट्रे यहाँ पे तैयार की हुई है, जिसमें आप देख सकते हो सभी इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे रखे हुए हैं। CVP set, ICD set, colostomy set और ट्रेकियोस्टोमी सेट। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला ऑप्शन सी कोलोस्टोमी सेट। तो इस पर किस प्रकार का सेट रहने वाला है? कोलोस्टोमी सेट है। नेक्स्ट है 73 जिसमें आइडेंटिफाई द इमेज, यहाँ पे इमेज को आइडेंटिफाई करना है। चार ऑप्शन है, ओटोस्कोप, प्रोक्टोस्कोप और इंफ्रारेड थर्मामीटर और टीएम थर्मामीटर। तो राइट आंसर है यहाँ पे option D TM thermometer. Okay, tympanic membrane thermometer. Next question number 74 जिसमें यहाँ पे एक इमेज दिया हुआ है, इसको आपको आइडेंटिफाई करना है किस प्रकार का इमेज रहने वाला है। ट्रांसवर्स कोलोस्टोमी, यूरोस्टोमी और असेंडिंग कोलोस्टोमी और इलियोस्टोमी। तो 74 का जो राइट आंसर है ऑप्शन डी इलियोस्टोमी इसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 75 जिसमें एक मास्क दिया हुआ है, किस प्रकार का ऑक्सीजन मास्क रहने वाला है? NRB mask, P NRB mask, face mask और वेंचुरी मास्क। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला option C face mask. Okay, normal face mask इसको बोला जाता है, जो कि एग्जाम में ऑक्सीजन जो मेथड्स है उनके रिलेटेड बहुत से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है आइडेंटिफाई द इमेज जिसमें चार ऑप्शंस है और यहाँ पे एक मास्क दिया हुआ, इसके अलग अलग पोर्ट ये रहने वाले हैं जिसमें यहाँ पे इसको कनेक्ट किया जाता है। NRB mask, P NRB mask, face mask और वेंचुरी मास्क। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है option D venturi mask. Venturi mask जो कलर कोड यहाँ पे रहने वाले अलग अलग टाइप के अलग अलग फ्लोरेट के लिए इसको कलर को लिए रेस्पॉन्सिबल रखे हुए हैं, जो कि फिक्स्ड ऑक्सीजन प्रोवाइड करने के लिए इसका मोस्टली यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 77 जिसमें एक मशीन यहाँ पे दिया हुआ है, किस प्रकार का मशीन रहने वाला है? Suction machine, BiPAP machine, nebuliser और वैक्यूम क्लीनर। तो राइट आंसर है यहाँ पे नेबुलाइजर मशीन। ओके, नेबुलाइज करने के लिए ये मशीन मोस्टली यूज की जाती है। नेक्स्ट है 78 नंबर जिसमें चार ऑप्शन है, एक इमेज यहाँ पे दिया हुआ है और face mask, NRB mask, venturi mask और नेबुलाइजर मास्क। तो ये जो पोर्ट यहाँ पे रखा हुआ है इसको बोला जाता है नेबुलाइजर मास्क है। तो ये पोर्ट से ही आपको पहचानना है और इस पोर्ट में यहाँ पे जो मेडिसिन रहती है लिवोसाल्बुटामोल या ब्यूडोकोट्स, ये रेस्प्यूल्स रहते हैं, उनकी जो मेडिसिन लिक्विड टाइप की रहती है वो इसमें डाली जाती है और उसके बाद में उसको फोक के द्वारा उसको नेबुलाइज मशीन के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 79 जिसमें एक इमेज दिया हुआ है जिसमें चार ऑप्शन आपके पास में रहने वाले face mask, NRB mask, venturi mask और नेबुलाइजर मास्क है। तो 79 का राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है NRB mask, non rebreather mask. Next question number 80 जो कि एक आइडेंटिफाई करना इमेज यहाँ पे दिया हुआ है और इसमें चार ऑप्शंस है, कैनोस, कैनोप्सी और बेड क्रेडल्स, थॉमस स्प्लिंट और फुट रेस्ट। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला option B bed cradle. Bed cradle का मोस्टली यूज बर्न जो पेशेंट रहते हैं उनके लिए यहाँ पे मोस्टली यूज किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 80 जिसमें एक और इमेज यहाँ पे दिया हुआ है, फुटबोर्ड इसको बोला जाता है और चार ऑप्शन यहाँ पे रहने वाला है, कैनोप्सी, बेड क्रेडल्स, थॉमस स्प्लिंट और फुटबोर्ड। तो ये जो इमेज यहाँ पे रखा हुआ है इसके बारे में यहाँ पे पूछा गया है। तो चार ऑप्शंस में से राइट आंसर है यहाँ पे फुटबोर्ड। नेक्स्ट है 82 नंबर जिसमें यहाँ पे एक इमेज रखा हुआ बेड के ऊपर जिसमें आइडेंटिफाई करना है किस प्रकार का इमेज है, side, side rail, overhead rails और ट्रेपजी बार और ट्रैक्शन सेट है। तो 82 का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी ट्रेपजी बार इसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83 जिसमें आइडेंटिफाई करना एक इमेज यहाँ पे रखा हुआ है, centrifuges, hot air oven, microwave और रेफ्रिजरेटर। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है option B hot air oven. तो बाहर से ये इस प्रकार से दिखता है और अंदर इसका जो सांचे बने हुए हैं वो इस प्रकार से रहते हैं जिसको बोला जाता है हॉट एयर ओवन। नेक्स्ट है 84 जिसमें एक ट्यूब यहाँ पे रखा हुआ है जिसको आइडेंटिफाई करना है किस प्रकार का ट्यूब रहने वाला है, कोलोस्टोमी इरिगेशन से, एनिमा, एनजी फीडिंग और ब्लेडर इरिगेशन। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है एनिमा, एनिमा कैन इसको बोला जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 85 जिसमें आइडेंटिफाई करना है किस प्रकार का इमेज रहने वाला है और nebuliser, steam inhaler, heating lamp और एनिमा कैन. तो राइट आंसर है यहाँ पे steam inhaler. Next question number 86 जिसमें एक और इमेज यहाँ पे दिया हुआ है जो कि मोस्टली जो रेस्पिरेटरी डिजीज वाले पेशेंट रहते हैं उनके लिए यहाँ पे यूज किया जाता है। चार ऑप्शन है, सी पेप मशीन, स्पायरोमेट्री और बाईपेप मशीन और 3 चैम्बर ड्रेनेज सिस्टम। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है स्पायरोमेट्री इसको राइट आंसर है, जो कि सीओपीडी पेशेंट्स के लिए मोस्टली इसका यूज या अस्थमा पेशेंट के लिए मोस्टली इसका जो यूज किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 87 जिसमें एक इमेज दिया हुआ है और ये इमेज किस टाइप का इमेज रहने वाला है। चार ऑप्शंस है, वेंटिलेटर, सीपेप, नेबुलाइजर और ऑक्सीजन थेरेपी। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है सीपेप मशीन इसको बोला जाता है। Okay, continuous positive airway machine जो भी इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है 88 नंबर जो कि इस प्रकार का इमेज है और ये इमेज एग्जाम में बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है, जिसमें चार ऑप्शंस आपके पास मिलने वाला एनपीडब्ल्यूटी, वेक थेरेपी, पैरासेंटेसिस और बोथ ए एंड बी। तो जो राइट आंसर है बोथ ए एंड बी, जिसको एनपीडब्ल्यूटी और वेक थेरेपी के नाम से, दोनों के नाम से इसको जाना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 89 जिसमें कुछ इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे रखे हुए हैं। तो किस प्रकार के इंस्ट्रूमेंट है? चार ऑप्शन है, suction catheter, SPC catheter, silicone catheter और पिगटेल कैथेटर। तो जो राइट आंसर है यहाँ पे पिगटेल कैथेटर। ओके, क्योंकि जो पिग है, सुअर जो पिग रहता है उसकी जो पूंछ है उसके आकार के यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट रखे हुए हैं, तो उसको बोला जाता है पिगटेल कैथेटर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 90 जिसमें एक और मास्क या इमेज यहाँ पे रखा हुआ है, इसको किस नाम से जाना जाता है? Identify the image, colostomy bag, Ambu bag, urostomy bag और सक्शन प्रेशर बैग। तो राइट आंसर है यहाँ पे एम्बू बैग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 91 जिसमें एक मशीन यहाँ पे रखा हुआ है। चार ऑप्शन है, ventilator, fumigation machine, suction machine और बाईपेप मशीन। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला option C suction machine. Next है 92 नंबर जिसमें चार ऑप्शन यहाँ पे रखे हुए हैं, autoclave, fumigation machine, suction machine और बाईपेप मशीन। तो किस प्रकार का मशीन रहने वाला है? फ्यूमिगेशन मशीन इसको यहाँ पे बोला जाता है। नेक्स्ट है 93 नंबर जिसमें एक और मशीन यहाँ पे ड्रम टाइप में रखा हुआ है, तो इसके अलग अलग सेट यहाँ पे रखे हुए हैं जिसमें मैनोमीटर का ऑप्शन भी यहाँ पे रखा हुआ है, autoclave, plasmapheresis, suction machine और बाईपेप मशीन। तो 93 का जो राइट आंसर है option A autoclave machine. Next है 94 जिसमें एक और इंस्ट्रूमेंट या मशीन यहाँ पे रखा हुआ है जिसमें कुछ सैंपल अंदर यहाँ पे रखे हुए हैं। तो माइक्रोवेव, हॉट एयर ओवन और ऑटोमेटिक केमिस्ट्री एनालाइजर और सेंट्रीफ्यूज मशीन। तो राइट आंसर यहाँ पे option D centrifuge machine. Next question number 95, identify the image, जिसमें एक इमेज यहाँ पे रखा हुआ है और haemoglobin meter, ECG machine, ELISA reader और एबीजी मशीन। तो जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है option C ELISA reader. 95 right answer option C ELISA reader. Next है क्वेश्चन नंबर 96 जिसमें एक और मशीन यहाँ पे रखा हुआ है, किस प्रकार का मशीन है? Haemoglobin meters, ECG machine, ELISA reader और एबीजी मशीन। तो 96 का जो राइट आंसर है, राइट आंसर है यहाँ पे एबीजी मशीन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 97 जो कि मोस्टली एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है और जिसमें चार ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलने वाला, vacuum pump, DVT pump, POP और स्पाई का कास्ट है। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है DVT pump. Okay, deep vein thrombosis pump है जो कि यहाँ पे एक मशीन के द्वारा इसको डायरेक्ट कंप्रेशन यहाँ पे किया जाता है और ये जो थ्रोम्बोसिस होता है डीप वेन के अंदर उनके रिलीव करने के लिए इसका मोस्टली यूज किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 98 है जिसमें एक और मशीन यहाँ पे रखी हुई है जिसका डायग्राम आपको दिखाई देने वाला है, जिसमें चार ऑप्शन है, ultrasound machine, DEXA scan, tonometry और पोर्टेबल एक्सरे मशीन। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है option D portable x-ray machine.
99 जिसमें एक मशीन यहाँ पे रखा हुआ है, चार ऑप्शन आपके पास में रहने वाला है, ultrasound machine, DEXA scan, tonometry, portable x-ray machine. तो राइट आंसर है यहाँ पे option B DEXA machine, DEXA scan. Next है 100 नंबर जो कि एक इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे रखा हुआ, किस प्रकार का इंस्ट्रूमेंट है, ECG sensor, temperature probe, SpO2 sensor और हियरिंग डिवाइस। तो राइट आंसर है टेम्परेचर प्रोब। तो जो चाइल्ड पेशेंट है या न्यूनेट पेशेंट है उनके लिए मोस्टली इसका यूज किया जाता है टेम्परेचर प्रोब। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाला है, जिसमें एक ट्रे यहाँ पे रखी हुई है, जिसमें आइडेंटिफाई करना कि किस प्रकार का ट्रे है, kidney tray, paraffin bath tray, sitz bath tray और साइडेक्स ट्रे। तो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है ऑप्शन डी साइडेक्स ट्रे। तो फ्रेंड्स टोटल 101 क्वेश्चंस के बारे में बात कर चुके हैं जो कि एग्जाम से या NORCET से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। लगभग 10 से 15 क्वेश्चंस आपके हर एग्जाम में यहाँ से आपको देखने को मिल सकते हैं। तो इस प्रकार से फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिए, रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे। धन्यवाद फ्रेंड्स।